महिलाओं में कामभावनाओं की कमी के कारण कैसे प्रॉब्लेम तैयार होते हैं उसके बारे में मैं आपसे आज ये वीडियो में बातचीत करने वाला हूँ मेरा नाम है डॉक्टर दीपक केड़कर में मनोविकार सेक्स रोक सम्मोहन तथा विसनमुदी तग्यों महाराष्ट में अकॉला में प्रैक्टिस करता हूँ एक लड़की को उसके माने मेरे पास में लाया करीब करीब 24-25 साल की उमर है और कॉलिफाइड लड़की है ग्रेजवेट हो चुकी है और इसलिए लाए कि दो दिन पहले उसका फाइनल मतलब शादी तय हो रही थी एंगेजमेंट होने वाला था लड़का आया था पसंद कर लिया और अभी जब इंगेजमेंट करना है तो उसने बोला कि मुझे नहीं करना है शादी अब हुर्म को प्रब्लम की चूंध नहीं है क्या हो यह तो मुझे जो हने मतलब जो हने वाला पती है उसको मैं कोई समाधान दे नहीं सकूंगी और ऐसे इसको फसाना मेरे लिए अच्छा नहीं है और मुझे अच्छा लगता नहीं अब उनको यह समझ में नहीं आ रहा है कि वही इसको करना क्या अभी तक उसने लड़के देखें मगर वहा क्या कि पूचा मैंने डीटेल में तो बोले मैंने काफी मतलब यह पहले से हो रहा है जब से मुझे मासिक धर्म मतलब M.C. चालो होगे मामरी चालो होगे तब से मुझे ऐसा लग रहा था कि मुझे बाकी लड़कियों जैसा कोई लड़की का तरफ अट्रेक्शन नहीं है मैंने बह बोला कि मेरा ऐसा प्रॉबलम है मैं शादे नहीं कर सकती है अभी जब ऐसा इस तरह का मोगा है कि अभी एंगेजमेंट के लिए अभी फाइनल आ गया तो उसने बोला कि मैं नहीं करने वाले अब जब मैंने उसको पूचा या खोरा कब से तो बोले मेरे को पहले से को एट् लाइफ जिना ऐसा उसमें करो कुछ ना कुछ तुम सम्मोहित करो उसको हिकनोटाइज करो उसके सबकॉंशस माइंड को जो भी आप सजेशन देना चाहते वो करो और यह लड़की को अच्छा कर दो यह लड़की बीमार है अब लड़की को देखा तो वैसी वह बीमार नही है लिविड़ों नहीं है सेक्शुल इंट्रेस्ट नहीं है डिजायर नहीं है तो मैंने इसको ठीक हम बैठेंगे और बातचीत करेंगे कुछ काउंसिलिंग करेंगे क्योंकि लड़की की इच्छा थी है थी मुझे कोई सेक्शुल एट्रेक्शन पैदा कर दे सकता है या हो पड़ा कि उसने उसके माबाप का सेक्स करते हुए जब वो एकदम छोड़ी तो उसको याद भी नहीं है वो देखा उसको बोलते है प्राइमल सिन और जब वो देखा तो उसको कुछ तो भी ऐसा भायनक लग गया कुछ तो भी है और वो कुछ एक्स्प्रेस ना कर सकी और तो उसको तबसे ऐसा एक डर बैढ़ गया कि शेक्स मतलब कुछ तो भी भायनक है और थोड़ी बड़ी होने के बाद में साथा आट साल के बाद में उसका जो मामा था मैंटरनल अंकल वो इसके घर में आता था तो यह बड़ी जब हो गई उसको याद नहीं है कि कब क्यों म मगर वो उसको चेड़गानी करता था उसको शेक्स लेटा उसको पास मे लेना सेक्स करना मतलब किसींग गरना इशा मतलब यह करता था तो यह इसने कंप्लेंट करने की कोशिश किया उसके पेरेट्स के तरफ की मामा ऐसा करता है तो भूलनी nais only आई इसा कुछ भी नहीं है वो उसको experience पूरा मैंने experience करने के लिए बोला, फिर से experience कर वो experience, मतलब experiencing the experience, कि क्या हो गयाता उस समय, और जब उसने वो experience किया पूरा, और उसको जब मालूम पड़ा है, कि रहे, वो कुछ साल पहले हुआ ता, उसका अभी कोई सम्मन है नहीं, जो हुआ वो हुआ, वो past में हुआ, उसकी जो story जो है, उसकी जो कहानी उसकी दिमाग में, उसका जो उसने interpretation दिमाग में बिठा के रखा है, तो लेकि ठीक है, अभी मैंने वो पुरा मेरे दिमाग में से जो है, वो complete किया, अभी मैं सुचती हूँ, जब उसके sitting बढ़ते गए, आगे-ागे, तब उसको इच्छा हो गई कि ने, अभी मैंने वो complete कर लिया, वो जो मेरे कुछ डर लगता था, वो डर पुरा उसने निका हुआ है क्या, मतलब उनका परवरिश, जो है मानया, पिता जी ने, उसमें कोई problem हुआ है क्या, money के problem है, money के बान में problem है क्या, और sex के बार बार चार एरिया जो देखते हैं कि मा, बाप, money and sex, तो इसमें कुछ न कुछ problem दिखाए देता है, तो वहां से counseling की हम सुदूबात कर इसके लिए मानसीख स्वास्तिर वैसन मुक्त भारत यह हमारा संकल्प है इसके लिए आपका भी हात लग जाएंगा ञापका लाएंगा झाल्प ट्रा वांगा मैंक्त वार्ची तो राप।